मध्य प्रदेश में नगरीय निकायों के चुनाव उसी व्यवस्था से होंगे जैसा पूर्व मुख्यमंत्री Kamlnath चाहते थे। अब निकायों में महापौर और अध्यक्ष के चुनाव अप्रत्यक्ष प्रणाली से होंगे। Shivraj सरकार ने राज्य निर्वाचन आयोग को पत्र लिखकर कहा है कि नगरीय निकायों के चुनाव अप्रत्यक्ष प्रणाली से ही कराएं, यानी नगर निगमों में महापौर और नगर पालिकाओं के अध्यक्षों को पार्षद चुनेंगे। गौरतलब है कि Kamlnath सरकार के सत्ता से बाहर होने के बाद Shivraj सरकार ने दिसंबर 2020 में Kamlnath सरकार के फैसले को पलट दिया था, यानी महापौर और अध्यक्ष का चुनाव प्रत्यक्ष प्रणाली से कराने का अध्यादेश जारी कर दिया था। अध्यादेश की अवधि समाप्त होने से पहले मध्य प्रदेश नगर पालिक विधि विधेयक 2021 को Shivraj सरकार ने विधानसभा के बजट सत्र में पेश नहीं किया था, जबकि प्रस्तावित विधेयक को कैबिनेट से मंजूरी दे दी गई थी। आयोग को लिखे पत्र में सरकार ने इसका हवाला दिया है कि विधेयक को विधानसभा से मंजूरी नहीं मिलने के कारण अप्रत्यक्ष प्रणाली से चुनाव कराए जाएं। Bureau report, EMS TV, Bhopal.